नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं HTET के ऑनलाइन फॉर्म के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपको हरियाणा टेट का यानी कि HTET का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी। आपको बताया जाएगा कि लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आपको HTET का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। तो आपको बता दें, HTET 2024 नोटिफिकेशन को लेकर पूरी जानकारी और फॉर्म भरने का लिंक हमने हमारी official website education India live dot com पर प्रोवाइड करवा दिया है। तो आपको क्या करना है, आपको अपने गूगल क्रोम में सर्च करना है education India live dot com और सबसे ऊपर वाली वेबसाइट को ओपन करना है और उसमें हरियाणा टेट नोटिफिकेशन यानी कि HTET 2024 नोटिफिकेशन वाली पोस्ट को ओपन कर लेना है। फिर आपको इस पोस्ट में पूरी जानकारी देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको सबसे नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है, ये जानकारी ध्यान से पढ़ लेनी है और फिर आपको नीचे की ओर आना है और इंपॉर्टेंट लिंक्स के सेक्शन के अंदर यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स का एक सेक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन के सामने लिखे हुए क्लिक here पर क्लिक कर देना है। क्लिक here पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। आपको क्या करना है, आपको नॉट हैविंग अकाउंट रजिस्टर पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर मांगी गई जानकारी भर के आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। ऐसे में सबसे पहले आपको अपना नाम, अपने पिता का नाम, अपने माता का नाम और फोन नंबर को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इस कैलेंडर में से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देना है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर इस कैलेंडर में से आप फिल कर देंगे। डेट ऑफ बर्थ को फिल करने के बाद यहाँ पर आपको अपने जेंडर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको आईडी टाइप में आधार या फिर पैन कार्ड में से किसी एक का चयन करना है और उसके नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी को यानी कि ईमेल एड्रेस को यहाँ पर फिल करना है और यहाँ पर आपको अपने एक पासवर्ड को क्रिएट करना है। पासवर्ड जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि पासवर्ड कैसा है, बैड, पुअर या फिर गुड या फिर एक्सीलेंट, जो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो पासवर्ड आप कुछ इस प्रकार से क्रिएट कर लेंगे कि अपने नाम का कोई भी एक जो कैपिटल है लेटर है उसे कैपिटल रख देंगे और बाकी सब स्मॉल लेटर रख देंगे। इसके अलावा आप एक साइन लगा देंगे जैसे कि एट the rate या फिर हैशटैग और कुछ न्यूमेरिकल्स जैसे वन टू थ्री एक्सेट्रा आप लगा देंगे और फिर आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर देखने को मिलेंगे और रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको कॉपी कर लेना है और गो टू लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर फोन नंबर आप फिल करेंगे और अपने पासवर्ड जो कि अभी आपने क्रिएट किए थे उसे यहाँ पर फिल करना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको लेवल का चयन करना है। आप जिनके लिए आवेदन करना चाहते हैं उन लेवल का यहाँ पर चयन कर लेंगे। जैसा कि अगर आप टीजीटी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो टीजीटी का यहाँ पर चयन कर लेंगे और अपने सब्जेक्ट का चयन यहाँ पर आप कर लेंगे।
आप टीजीटी के अलावा पीआरटी या फिर पीजीटी का भी यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं तो उसका भी आप चयन कर लेंगे। फिलहाल हम टीजीटी का चयन करते हैं और आपको पूरा फॉर्म भर के दिखाते हैं। तो आपको लेवल सेलेक्ट करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर कुछ जानकारी जो हमने पहले रजिस्ट्रेशन के वक्त फिल करी थी वो देखने को मिल जाएगी। उसके बाद जब आप नीचे की ओर आएंगे तो आपको अपनी कास्ट कैटेगरी का चयन करना होगा। जिस भी कैटेगरी के अंदर आप आते हैं उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर बताना है कि आप दिव्यांग कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर नहीं। फिर यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन मार्क के अंदर आप क्या करेंगे, अपना जो आइडेंटिफिकेशन मार्क है यानी कि जो भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है आपकी बॉडी पर, जैसे कि अगर आपके चेहरे पर कोई भी मोल या फिर बर्न का निशान है तो उसे आप लिख देंगे, अन्यथा यहाँ पर आप नो मार्क भी लिख सकते हैं। और उसके बाद आपको टाइप ऑफ एरिया सेलेक्ट करना है कि आप रूरल एरिया से आते हैं या फिर अर्बन एरिया से आते हैं। फिर आपको बताना है कि आप हरियाणा के डोमिसाइल है या फिर नहीं। इसके साथ ही आपको बताना है कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, तो जिस किसी राज्य से आप बिलोंग करते हैं उसका चयन यहाँ पर कर देंगे और होम डिस्ट्रिक्ट जो है वो यहाँ पर आपको फिल करने की आवश्यकता होगी। फिर आपको क्या करना है, फिर यहाँ पर एग्जाम सेंटर प्रेफरेंस के अंदर आपको आना है और एग्जाम सेंटर प्रेफरेंस फिल कर देनी है। जहां पर आप एग्जाम सेंटर लेना चाहते हैं उसी प्रेफरेंस को आप फिल करेंगे। इसके बाद है कि आप एम्प्लॉयड या फिर इंगेज्ड है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन विद इन हरियाणा, यानी कि अगर आप हरियाणा में या तो एम्प्लॉयड है या फिर वहां पर किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में पढ़े हैं तो आपको यस करना है, अन्यथा यहाँ पर आपको नो ही रहने देना है। फिर बात आती है कैंडिडेट के बैंक डिटेल की, तो यहाँ पर आपको अपना नाम, अपने आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर और बैंक का नाम को फिल कर देना है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने फोटो को अपलोड करना है, जिसके लिए आप अपलोड फाइल पर क्लिक करेंगे, जिसकी जो साइज है वो अप टू 50 के बी तक हो सकती है। फिर यहाँ पर आपको साइन अपलोड करना है और यहाँ पर आपको अपने लेफ्ट थंब इमेज को भी, यानी कि लेफ्ट हैंड का जो थंब है उसका इंप्रेशन बनाना है और उसे यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। फिर आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपके सामने एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का एक पेज आ जाएगा, जिसमें सबसे पहले आपको टेंथ और ट्वेल्थ की डिटेल को फिल करना है। टेंथ में यहाँ पर रोल नंबर, फिर बोर्ड को फिल करेंगे, उसके बाद आप पासिंग ईयर फिल करेंगे, फिर आप बताएंगे कि आपको मार्क्स या फिर ग्रेड क्या मिला है और परसेंटेज आपको कितने मिले वो आप यहाँ पर बता देंगे और यहाँ पर आप ग्रेड या फिर डिवीजन को बता देंगे। कुछ इसी प्रकार से आप ट्वेल्थ की जानकारी भी फिल कर देंगे। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको अपने ग्रेजुएशन की डिटेल को फिल करना है। जैसा कि हमने साइंस का चयन करा है तो यहाँ पर आपको बीएससी की जो जानकारी है, जैसा कि साइंस का चयन करा तो हमें बीएससी की जानकारी भरनी होगी और उसके बाद एक और यहाँ पर जो है बीएड की जानकारी भरनी होगी। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर बीएससी की जानकारी भरेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम जो है बीएड की जानकारी भर देंगे। तो कुछ इस प्रकार से आप डिटेल फिल करेंगे। डिटेल को फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा जिसमें सबसे पहले आपको परमानेंट एड्रेस को फिल करना है, जिसमें सबसे पहले आप हाउस नंबर और वार्ड नंबर को फिल करेंगे। हालांकि ये भरने आवश्यक नहीं है, जिनके आगे स्टार लगा हुआ है वे फिल करने आवश्यक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर विलेज, पोस्ट ऑफिस और यहाँ पर आपको तहसील भी भरने की आवश्यकता वैसे है नहीं। फिर आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, फिर यहाँ पर स्टेट का यहाँ पर चयन कर लेना है। स्टेट का चयन करने के बाद आपको पिन कोड फिल करने हैं। अगर आपकी दोनों ही जानकारियाँ सेम है, यानी कि जो आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है, तो यहाँ पर आप टिक कर देंगे। इससे ये जानकारी आपको फिल करने की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन आपका स्थायी पता और वर्तमान पता अलग-अलग है तो आपको दोनों ही सेपरेटली फिल करने हैं और उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपके सामने अब तक भरी गई पूरी जानकारी आ जाएगी। अगर कुछ भी एडिट करना है तो अभी भी आप एडिट पर क्लिक करके कर सकते हैं, लेकिन अगर सब कुछ सही है तो आपको proceed for payment and declaration पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर आपको I declare पर टिक करना है और पे पर क्लिक करना है। पे पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। आप जो है क्यूआर कोड से पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो कार्ड से आप पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं पे नाउ पर क्लिक करके। फॉर्म को भरने के बाद आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट निकाल पाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से आप HTET का ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। हमने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिखा दी है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए।